हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं कमल कुमार आप लोगों का कॉमेट क्लासेस में स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वर्कशीट को, वर्कशीट नंबर 19 को, जो हमें directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से प्रोवाइड किया गया है। सब्जेक्ट है बच्चों इंग्लिश, वर्कशीट नंबर है 19, डेटेड ऑन 21 ऑफ अगस्त 2021 के लिए। क्लास नाइन्थ के इंग्लिश एंड हिंदी दोनों मीडियम के बच्चों के लिए कॉमन वर्कशीट है, जिसके अंदर आज हम ग्रामर के पोर्शन डिटरमाइनर्स को कंटिन्यू करेंगे। डिटरमाइनर्स को पढ़ना है, समझना है और उसके यूजेस को अंडरस्टैंड करना है। साथ ही बच्चों, जो भी आज हम सीखेंगे उसका हम डे टू डे लाइफ में यूज करने की कोशिश भी करेंगे, जिससे बच्चों ये रूल्स जो हम बार-बार भूल जाते हैं ना, जैसे नाइन्थ में पढ़ोगे फिर उसके बाद सेम चीज टेंथ में पढ़ोगे तो भी आपको ऐसा लगेगा कि ये तो पहली बार पढ़ रहे हैं। ऐसा इसलिए होता है बच्चों क्योंकि हम उसकी प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो हमें क्या करना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी, जिससे कि इन रूल्स को अच्छी तरीके से याद रखा जा सके। चलिए शुरू करते हैं। मेक श्योर बच्चों, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें एंड यस, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें और आपका वर्कशीट समय पर होता रहे। लिखा हुआ है, dear students, in the previous worksheets you have learned about demonstrative determiners. आप लोगों ने डेमोन्स्ट्रेटिव डिटरमाइनर्स के बारे में पिछले वर्कशीट में सीख लिया है। In this worksheet we will learn about uses of determiners like some, any, many, much. यानी कि आज हम ऐसे डिटरमाइनर्स की बात करने वाले हैं जिसमें हम सम, एनी, मैनी और मच को कवर करेंगे। To understand these determiners refer to the table given below. हमें इसे समझने के लिए या इन डिटरमाइनर्स को समझने के लिए इस टेबल का यूज करना है। सबसे पहले सम। सम जो है वो काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों के लिए यूज किया जा सकता है। पॉजिटिव सेंटेंस है और ऑफरिंग है। वहीं पर एनी जो है वो नेगेटिव सेंटेंस के लिए यूज होता है या फिर क्वेश्चनिंग के लिए। मैनी का यूज काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए किया जाता है या फिर पॉजिटिव सेंटेंसेस के लिए। इसका यूज हम नेगेटिव सेंटेंस के लिए भी कर सकते हैं, यानी कि एनी और मैनी इन दोनों का यूज हम नेगेटिव सेंटेंस के लिए फिलहाल तो कर ही सकते हैं। उसके बाद है मच। मैनी और मच में डिफरेंस ये है कि मैनी काउंटेबल के लिए यूज होता है, मच बच्चों अनकाउंटेबल के लिए यूज होता है। मैनी प्लूरल के लिए यूज होता है, मच सिंगुलर के लिए यूज होता है और पॉजिटिव तो दोनों ही हैं। साथ ही बच्चों नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए भी यूज किया जा सकता है। कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनसे समझाने की कोशिश की गई है और इसके बेस पर हमसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस रूल को समझने की कोशिश करेंगे, जिससे कि नीचे जो वर्कशीट में फिलअप्स हैं उसको आप खुद ही भर पाएं और मेरी हेल्प भी कर पाएं।
एग्जाम्पल्स हैं, some of my friends are good at sports, यानी कुछ मेरे दोस्त जो हैं वो स्पोर्ट्स में अच्छे हैं, तो काउंटेबल है, दोस्त हैं तो काउंटेबल है। There was some water logging during rain, यानी कि पानी जो है वो भर जाता है, पानी अटक जाता है बारिश के दिनों में। ऑफरिंग में क्या आता है, would you like some cup cakes, यानी ये आप ऑफर कर रहे हो, ये किसी से पूछ रहे हो कि क्या आप कुछ कप केक पसंद करेंगे। उसके बाद है बच्चों नेगेटिव सेंटेंस के लिए any, Meera does not have any pair of red shoes, यानी Meera does not have any pair of red shoes, Meera के पास कोई भी रेड शूज का पेयर नहीं है। उसके बाद है बच्चों any, is there any coffee left, यानी कि कोई चाय कोई कॉफी जो है वो बचा रह गया है। फिलहाल तो कॉफी के बारे में, आप चाय के बारे में भी ऐसे लिख सकते हो। उसके बाद है बच्चों काउंटेबल नाउन में many, there are many students in my class, मेरे स्कूल के क्लास में, मेरे क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा मैनी और बच्चे काउंटेबल हैं। उसके बाद I don't have many relatives, मेरे ज़्यादा रिलेटिव्स नहीं हैं। वी आर स्मॉल फैमिली, यानी हम छोटे परिवार में रहते हैं, हमारा जो परिवार है वो छोटा है। उसके बाद है बच्चों मच, मच अनकाउंटेबल में आता है। We had too much entertainment at theatre, यानी कि हमने थिएटर में बहुत ज़्यादा मजे किए, तो मच यानी बहुत ज़्यादा हो गया। उसके बाद नेगेटिव सेंटेंस के लिए they did not earn much praise for winning the match, यानी कि जब वो मैच जीते तो उनको कुछ ज़्यादा तारीफें नहीं मिली। तो कहीं ना कहीं नेगेटिव सेंटेंस के लिए हम एनी, ठीक है, मैनी और मच, इन तीनों का यूज कर सकते हैं। सम का यूज नेगेटिव के लिए नहीं होता, सिर्फ पॉजिटिव के लिए होता है। हालांकि सबका यूज हम पॉजिटिव के लिए कर सकते हैं, एनी का पॉजिटिव के लिए नहीं होता है। ये देखिए इसमें पॉजिटिव नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये रूल्स तो क्लियर हो गए। चलिए देखते हैं कि सच में ये क्लियर हुए या फिर बस हो ही गए। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक दस क्वेश्चंस दिए गए हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग अब क्या करेंगे, वीडियो को करेंगे पॉज और इसके आंसर्स देने की कोशिश करेंगे। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे सर अगर हमें आता होता तो हम वीडियो क्यों देख रहे होते। बात सही भी है, लेकिन बेटा वीडियो का मकसद तो तभी पूरा हो जाता है जब आपको रूल और रेगुलेशन समझा दिए जाएं। एक्चुअल में ये जो फिलअप्स हैं ये आपका भरना काम होता है, जिससे कि आप खुद को चेक कर सकें कि आपको क्या कुछ आया इस वीडियो की मदद से। चलिए देखते हैं आखिर सच में कुछ आया भी या नहीं। Fill in the blanks using appropriate determiners, और ये डिटरमाइनर्स अलॉन्ग विद दिए हुए हैं यहाँ पर देखिए, सम और एनी।
अब शुरुआत करते हैं यहाँ से। रोहन हैजंट गॉट, जैसे ही नेगेटिव मिल गया तो दिमाग में चलेगा सम तो आ ही नहीं सकता, क्योंकि बच्चों सम का यूज जो है वो पॉजिटिव के लिए होता है सिर्फ, नेगेटिव के लिए तो हो ही नहीं रहा ये, है ना। तो नेगेटिव के लिए क्या आ सकता है, एनी आ सकता है, उसके बाद मैनी आ सकता है, मच आ सकता है। तो फिलहाल इतना तो क्लियर हो गया, लिखा हुआ है Rohan hasn't got dash assignment today as he is playing cricket, यानी रोहन जो है वो क्रिकेट खेल रहा था इसलिए उसका असाइनमेंट उसको नहीं मिला। तो यहाँ पर सम आ जाएगा या एनी आ जाएगा, तो यहाँ आएगा एनी, ठीक है, any assignment. Now second one, इसमें एनी पर टिक कर देंगे बेटा। उसके बाद है second one, Mona is unhappy because she hasn't got any friend. यहां पर भी ये नेगेटिव है तो ये any friend. Mona is unhappy मतलब मोना बहुत ज्यादा नाखुश है, परेशान है क्योंकि उसका कोई भी दोस्त, लिखा है ना, she hasn't got any friends to share her feeling with, उसके पास कोई भी ऐसा दोस्त नहीं है जिसके साथ वो अपनी फीलिंग्स को शेयर कर सके। I have got dash colourful pens, would you like one? I have got any नहीं, एनी नहीं, यहां पर आएगा some. I got, I have got some colourful pen, यानी मुझे जो है वो कुछ कलरफुल पेन मिले हैं, क्या आप एक लेना पसंद करेंगे? तो ये पूछ रहा है यहां पर। उसके बाद है next question number 4, there are dash candles, any candle या मैनी कैंडल, बताइए, मतलब सम कैंडल, तो यहां पर आ जाएगा some. So there are some candles but there aren't, aren't मतलब नहीं है, there aren't balloon in this bucket या इन द बकेट, बकेट के अंदर जो है कैंडल्स तो हैं, बलून नहीं है, तो बलून नहीं है तो एनी आ जाएगा क्योंकि हमने पढ़ा था नेगेटिव वाले में एनी लगेगा। We have got dash money, अब डैश मनी, मनी तो सम ही होता है, एनी तो हो नहीं सकता, तो we have got some money. Can you go to, sorry, we can go to watch a movie, क्या हम मूवी देखने चल सकते हैं? तो सम आ जाएगा इसमें, इसके आंसर में सम, इसके आंसर में भी sum. Question number 6, I hope कि आप लोगों ने भी यही आंसर्स दिए हों। Question number 6, there are dash positive cases in last few days in India, there are many positive cases, much नहीं मैनी, ठीक है, there are much positive cases, there are many positive cases. तो केसेस जो है वो काउंटेबल है, तभी वो केसेस में काउंट हुए हैं, तो मैनी जो है वो काउंटेबल है, मच जो है वो अनकाउंटेबल है, ठीक है, तो इसलिए मैनी आएगा। Now a days, Kids spend dash time chatting online with friends. बताइए, मच टाइम, यानी टाइम कभी भी बेटा काउंटेबल नहीं होता, तो यहाँ पर मच टाइम आएगा, इसमें मच और इसमें मैनी। उसके बाद question number eight, Reema has won dash medal in zonal music competition. Reema has won many medals, क्योंकि मेडल्स तो हैं वो काउंटेबल है बेटा, ठीक है, तो उसको बहुत सारे मेडल्स मिले, काउंटेबल है तो many. Question number nine, there is not dash water left to suffice the need of huge population. बताइए क्या आएगा, मच या मैनी? मच, क्योंकि वाटर भी काउंटेबल नहीं है, जो काउंटेबल नहीं है उसमें तो मच ही आएगा ना। Next, we have ordered dash books from online shopping site, many, तो यहां पर आ जाएगा मैनी, क्योंकि books are countable. So many many books from online shopping sites. तो इस हिसाब से हमारा ये वर्कशीट कंप्लीट हो जाता है बच्चों। मिलता हूं मैं आप लोगों से अगले वर्कशीट में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Stay tune, take care, bye bye. Channel पर नए हैं बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।